इस वीडियो में आप जानने वाले हैं एक ऐसी पेंटिंग का रहस्य जिसने कई लोगों की जाने ली ये कहानी है एक साफित पेंटिंग की जो एक मसूर चित्रकार ने बनाई थी शुरुआत में ये पेंटिंग बेहद मसूर हुई लेकिन कुछ समय बाद ही इसे जम कर बदनावी भी मिली दरसल ये तस्वीर कई हादसों की जिम्मेदारी मानी गई है दोस्तों कहते हैं कि ये पेंटिंग जिधर भी लगाए गई वहाँ बुरी तरह तबाई मुझी ये कहानी किसी मामुली चित्रकार द्वारा बनाई गई तस्वीर की नहीं बलकि इटली के मसूर चित्रकार जियो वनी प्रागोलिन की बनाई पेंटिंग की है भले आप इस पर बिल्यू ना करें बट इस पेंटिंग में बहुत सी अजीबो गरीब जानकारी आपको इंटरनेट से मिलेंगे पेंटर जीवानी ब्रागोलिन ने 1985 में एक रोते वे बच्ची की तस्वीर बनाई थी जिसका नाम ही दा क्राइंग बॉय था आपकी जानकारी के लिए बता दे कि या पेंटिंग ब्रागोलिन की सबसे अच्छी पेंटिंग में से एक मानी जाती है और जब क्राइंग बॉय की पेंटिंग बहुत ज्यादा पसंद की गई तो ब्रागोलिन ने इसकी पूरी सिंखला तयार कर दी पेंटिंग इतनी मसूर हो गई कि इस खास पेंटिंग की 50 आयार तक कापी बनाई गई लेकिन ये भी सच है कि रिस्पेक्ट मिलने के बाद उन्हें बाद में बदनामिया भी मिली और कहा जाता है कि जीन लोगों ने इस पेंटिंग को खरीद कर अपने घरों की दिवारों पर सजाया उनकी जिन्दगी तबाह हो गई घरों में हादसों का सिलसिला शुरू हो गया तस्वीर का नाम तब ज़्यादा खराब होने लगा जब एक आदमी ने इस पर बयान दिया उस आदमी ने दावा किया कि वह करीब 15 घरों में आग लगने पर अपने टीम के साथ गया वह जिस भी घर में वे आग बुझाने जाते वहाँ दा क्राइंग बॉय पेंटिंग मिलती और उस आदमी का कहना था कि उस घर का सारा समान जल जाता था लेकिन सिर्फ यह पेंटिंग सही सलामत मिलती थी और यहीं से लोगों ने पेंटिंग को सापित मानना शुरूप कर दिया लोगों ने इस पेंटिंग को घरों में रखना बन कर दिया बाद में एक अगबार के कहने पर हेलो वैं तोहार के बोन फायर में इसकी सारी पेंटिंग जला दी गई सज्वेद देखे दोस्तो कि इसके बाद ही हाटसों में कमी होने लगी यानि लोगों नहीं माल लिया कि पेंटिंग वाकई सापित थी दोस्तो वीडियो को पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर किजेगा और हमें कमेंट बाक्स में जरूर बताएगा कि वीडियो कैसा लगा ठैंक पर वाचिंग इस वीडियो